Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आप सभी लोगों का agriculture adda247 में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। शाम हो गई है और 4 बज गए हैं, यानी कि अपनी मंथन का टाइम हो चुका है। ये मंथन ना दोस्त बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी लोगों के लिए, क्योंकि इसमें ना अलाइड साइंस को हम लोग बहुत अच्छे से रोज कवर करते हैं। चलिए फिर उसी क्रम में आज फिर कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस और क्वेश्चंस के आंसर, थोड़ा थोड़ा डिस्कशन मिलने वाला है। जल्दी से अपने हाथ पैर धो के दोस्त क्या बैठ जाइए। चलिए शुरू करते हैं क्लास को। ये मंथन दोस्त RRB SO, MPRU, NABARD, UP triple S C, IBPS AFO या फिर आप दोस्त एमएससी एंट्रेंस यानी फाउंडेशन किसी की भी तैयारी कर रहे हो ना, आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाली है। और दोस्त इसमें हम लोग जो सब्जेक्ट कवर करते हैं, crop physiology, forestry, agriculture engineering, meteorology, fisheries, apiculture, sericulture, agriculture, सारे सब्जेक्ट तुम्हें रोज मिलते हैं। ठीक है दोस्त, अभी तक आपने अगर ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप को कर लेना है डाउनलोड। और बच्चा दोस्त एक बात अच्छी से सुनो कि इसमें सब्जेक्ट वाइज और डेली क्विजेज आपको रोज मिलती हैं और डाउट्स भी मिलते हैं। एमपीआरयू की जो दोस्त मैराथन ली थी उसकी पीडीएफ भी तुम्हें वहां पर प्रोवाइड कर दी गई। जाना खोलना, जैसे ही खोलोगे दोस्त इसके बाद में नीचे तुम्हें कम्युनिटी का ऑप्शन मिलेगा, कम्युनिटी पे जाना और हम वहां बैठे हैं, हम नहीं हमारी भी है, हिना मैम की भी, आकाश सर की, सबकी पीडीएफ वहां अपलोडेड है। मतलब 150 क्वेश्चन जो हमने कराए थे वो तुम्हें एज it is वहां मिलने वाले हैं। ले लो मजा उनका, ठीक है, कर लेना डाउनलोड आज ही, ठीक है। ये हमारा सब्सक्रिप्शन अगर नहीं किया तो कर लो दोस्त। क्वेश्चन छोटे छोटे से, आंसर उनके बहुत बढ़िया। मतलब देखो दोस्त, हम सिंपल सिंपल क्वेश्चंस ना आपको बहुत अच्छे से बताने का प्रयास करते हैं और डेली हमारा एक ही मोटिव होता है कि जब भी आप इस क्लास को करके जाओ तो आपको कुछ ना कुछ मंथन से ऐसा मिल जाए जो आप नया गेन करके जाओ। और नया उसी क्रम में आज फिर आपको कम से कम, अ, 15-20 क्वेश्चन फिर नए नए मिलने वाले हैं। दोस्त गेन करना तो आपका काम है, हमारा फर्ज है, वो हम कर रहे हैं, ठीक है। आप अगर नए हैं चैनल पे तो दोस्त सब्सक्राइब कर देंगे। अच्छा, अ, एक बात बताओ, लाइक करने के लिए हमको रोज कहना पड़ता है, आप करते नहीं हो कभी, ऐसा कुछ है, हैं? <laughs> जल्दी से करो। बहुत बहुत स्वागत है महिमा, भूमिका, आईएफएस अंकित साहू, अ, रश्मि, जितेंद्र, शालबी यादव, भूमिका, शिबी, सोनम, चंदू भाई, अ, अद्वैत, सालवी, भूमिका, दत्तात्रेय, बहुत अच्छे बेटा। जल्दी जल्दी से सेशन में जुड़ जाएंगे और आंसर देना शुरू करेंगे। सबका आंसर आ रहा है ए। दोस्त कहाँ का ए, हमें ये बताओ, ए क्यों आंसर, हमें तो ये भी तो बता दो। कुछ बच्चे दे रहे हैं सी, सी यानी कि हाइड्रोलिसिस, नहीं हाइड्रोलिसिस, हाइड्रो मतलब पानी और लाइसिस मतलब ब्रेकअप। तुमने कहीं पानी को टूटता हुआ देखा क्या? कहीं तुम्हें एच टू ओ था और तुमने एच प्लस और ओ एच माइनस को कहीं अलग जाते हुए देखा क्या? कहीं ऐसा कुछ हुआ हाइड्रोलिसिस? नहीं ना।
खत्म, ऑप्शन नहीं लेंगे। और सोल्यूशन का मतलब क्या होता है, जब दो चीजें जोड़ रहे हो, एक्स और वाई को जोड़ो और प्रोडक्ट के रूप में कुछ भी आपको मिले, तब दोस्तों आप क्या बोलते हो, तब आप बोलते हो इसे क्या सोल्यूशन। ऐसा कुछ था क्या? नहीं, यानी यह भी नहीं है, ये भी नहीं है, तो फिर क्या हो सकता है? Chemical combination of water molecule with the particular mineral. Mineral के साथ में दोस्त आपने वाटर जोड़ा है, मिनरल के साथ में वाटर जोड़ा है, और वाटर के जोड़ने को ही हम लोग क्या बोलते हो, हाइड्रेशन बोलते हो। क्या बोलते हो? हाइड्रेशन। और पानी कम हो जाता है तब, तब बोलते हो डिहाइड्रेशन। क्या बोलते हो दोस्त? तब बोलते हो डिहाइड्रेशन। अगर डिहाइड्रेशन ये वर्ड था, डिहाइड्रेशन बोला था, यानी पानी क्या हो रहा था आपका, कम हो रहा था, और पानी एड हो रहा है, that mean you are getting hydrated. क्या हो रहा है? हाइड्रेटेड। हाइड्रेशन का मतलब यही होता है किसी में पानी को एड हो जाना, ठीक है। चलो आगे आ जाते हैं, आगे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा हाइड्रेशन। अगले क्वेश्चन जैसे ये है, देखो एक एग्जांपल है, CuSO4 में पांच H2O जोड़ा, पानी जुड़ रहा है, हाइड्रेशन क्रिया हो गई, C U S O, CuSO4 copper sulphate pentahydrate, इसको पूरा नाम ही ये बोलते हैं कॉपर सल्फेट पेंटाहाइड्रेट। क्यों? हाइड्रेशन हो गया दोस्त, पानी जुड़ गया। और वहीं अगर पानी टूट जाए तो डिहाइड्रेशन, सिंपल ना। चलो आ जाओ, डिलेड हार्वेस्टिंग इन रेडिश। अगर तुमने रेडिश में क्या किया है दोस्त, आपने क्या कर दिया, डिले हार्वेस्टिंग कर दिया, हार्वेस्टिंग डिले कर दिया, तो उसमें एक रोग हो जाता है, that mean a physiological disorder. हम यहाँ पे रोग नहीं पढ़ाते आपको, कोई भी डिजीज आपको नहीं बताते, इंसेक्ट नहीं बताते, हम फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर आपके सामने डिस्कस करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ऑल एग्जाम्स में तुम देखना फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर तुम्हें एक या दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं। अब तुम इसका आंसर बताओ हमें जल्दी से, कोई भी बच्चा देर नहीं करेगा। नहीं नहीं नहीं, एक बच्चा कह रहा है, किरण कह रही है आंसर ए लगा देंगे। फॉर्किंग, फॉर्किंग दोस्त कब होती थी? फॉर्किंग का मतलब क्या होता था? ये फॉर्क हो गया, ये हमारी गाजर थी, मूली थी, और ये मूली दोस्त क्या हुई, फॉर्क हो गई। फॉर्क समझते हो ना, जैसे जिससे आप, जिससे आप तरबूज खाते हो, हाँ हाँ वही वही फॉर्क था। चाउमीन खाते हो, कह रहे हैं सर चाउमीन खाते हो गए, हाँ ठीक है चाउमीन खा लो। देखो दोस्त ये फॉर्क था। अच्छा ये हमारा मेनली नाइट्रोजन ज्यादा डाल दो, ठीक है, या फिर कोई हार्ड आपका कोई सब्सटेंस आपका दोस्त पड़ गया ना नीचे, अब क्या हुआ, मूली थी आपकी दो पार्ट में चली गई, फॉर्क हो गया इसका, इसलिए होता है ये। अच्छा इसमें जो डिले हार्वेस्टिंग करते हो तो एक काम हो जाता है जिसको हम लोग बोलते हो पिथीनेस। बिल्कुल सही, सीबी पाठक, कुलदीप, शरद बहुत अच्छे, सुचि, सुचि स्मिता नायक बहुत अच्छे, किरण, भूमिका, सबका आंसर दोस्त सही है। आंसर क्या हो जाएगा, पिथीनेस। क्या हो जाता है, पिथीनेस। कहोगे सर डिले हार्वेस्टिंग में पिथीनेस, देखो ये मूली दिख रही है क्या, कह रहे मूली बहुत अच्छी लग रही है, ठीक है मूली अच्छी है ये। अच्छा मूली में अगर पिथीनेस हो जाएगा तो देखो ये पिथ है ना, इसकी बीच वाला जो सेंटर पोर्शन हो जाता है ये दोस्त आपका खराब हो जाता है, ये आपका खराब हो जाता है। देखा होगा तुम ज्यादा दिन मूली रखी रहने दो घर में तब भी सॉफ्ट दिखने लगती है बीच की, वही पिथीनेस होती है। क्या होती है, पिथ होती है ना इसकी, ये बीच का पोर्शन पिथ होता है, और पिथीनेस का मतलब होता है बीच का पोर्शन क्या हो जाना, खराब हो जाना, मूली में देखने को मिलती है ज्यादा तुमने डिले हार्वेस्टिंग कर दी तो। ठीक है, समझ गए। चलो देखो ये क्या होती है, ये फॉर्किंग है दोस्त, ये फॉर्किंग है, देखा ना क्या हो गई, मूली इधर भी और उधर भी, ये क्या हुआ, ये फॉर्किंग है। फॉर्किंग समझने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ये अलग अलग पार्ट में हो जाता है तब फॉर्किंग बोलते हो, ठीक है दोस्त। सेशन को लाइक नहीं कर रहे हैं बच्चे, और जो लाइक नहीं कर रहे हो ना, देख लेना तुम्हारा ब्रेकअप हो जाएगा, जल्दी से करो। हाँ यार इतनी बार कहलवाते हो, इतनी बार तो कुछ भी हो सकता है, इतने बार में तुम कितने बार कहलवाओगे। इन इंडिया, भारत की बात करो, फार्मर फर्स्ट प्रोग्राम जो है FFP was launch in, farmer first programme कब लॉन्च हुआ था? सर ये क्या प्रोग्राम है? कुछ नहीं दोस्त, किसान पहले, ऐसा प्रोग्राम कब लॉन्च हो सकता है जल्दी से बताओ। तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, जल्दी से आंसर दो फिर हम बताते हैं। <laughs> कर दिया? तीन बच्चों को अपने जो है रिश्ते की बहुत फिक्र थी, ये तीन यानी कमिटेड थे, <laughs> यानी कि पता है तुम्हें कंफर्म हो गया, ये तीन बच्चे थे, उन्होंने कर दिया, पांच हो गए। इनको अपने रिश्ते की थोड़ी पड़ी थी, कह रहे थे सर ऐसे मत बोलिए, हम ना, हम तो अगर फोटो भी आती है, अगर कोई बोल देता इक्कीस इक्कीस बच्चों को भेजना है तो हम इक्कीस को भेज देते हैं, हम रिस्क नहीं लेते हैं। <laughs> प्यार के मामले में रिस्क नहीं, पढ़ाई तो सर बाद में हो जाएगी, छूट गया तो फिर नहीं मिल रहा बाद में। <laughs> ठीक है, सही कियो, सही कियो। <laughs> ये भी सही है। <laughs> चलो आंसर क्या हो जाएगा? हाँ आंसर सबका सही है। आंसर दोस्त क्या हो जाएगा? आंसर दो हज़ार सोलह। दो हज़ार सोलह में एक स्कीम आती है जिसको बोलते हैं फार्मर फर्स्ट स्कीम। ये कुछ नहीं थी, ये फार्मर जो था इसमें फर्स्ट, ये फर्स्ट ना, ये फर्स्ट का फुल फॉर्म देखो, ये फर्स्ट था farm innovation resource science and technology. हमने ये क्वेश्चन इसलिए लाया दोस्त, इसमें ना आपको ये फर्स्ट का हो सकता है किसी का आपका पूछ दे कि फर्स्ट में क्या-क्या चीजें आती हैं। <laughs> ये फर्स्ट का मतलब फार्म इनोवेशन रिसोर्स साइंस और टेक्नोलॉजी, इसलिए इसको फार्मर फर्स्ट स्कीम बोला था, ठीक है ना, फार्मर फर्स्ट स्कीम बोला था। The program aimed to enriching the farmer scientist interface, technology assemblies, application and the feedback, feedback, partnership and the institutional building. देखो कुछ नहीं है दोस्त, सीधे सीधे समझो, फार्म को अच्छा करना, इनोवेशन, नई नई चीजों को, रिसोर्सेज को यूज करना, साइंस का प्रयोग करना, टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना। ये हमारी दो हज़ार सोलह की एक स्कीम है जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में आ जाओ। अगला क्वेश्चन है most suitable, most suitable forestry for the manufacture of the match stick. कहोगे सर मैच स्टिक क्या? अरे दोस्त माचिस जानते हो ना, माचिस। <laughs> हाँ कह रहे सर बहुत जानते हैं हम, आग लगाने में हमेशा नंबर एक रहे हैं। अगर तुमने आग इतनी लगाई है तो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ दोस्त, इसमें से कौन सी लकड़ी है जो माचिस के पीछे, माचिस के पीछे लकड़ी देखो ना दोस्त, वही वो क्या होती है, लगी हुई होती है। जल्दी से आंसर दो।
सेड्रस डिओडारा की, टेक्टोना ग्रैंडिस की, या फिर ल्यूसेनिया ल्यूकोसिफेला, या फिर बॉम्बैक्स सीबा। आंसर चाहिए। माचिस के पीछे लकड़ी जो लगी होती है वो कौन सी होती है? हाँ आंसर आ रहे हैं, कह रहे बच्चे कुछ बी दे रहे हैं, कुछ डी दे रहे हैं, <laughs> आपको सी भी दे रहे हैं। किरण तो सी कह रही है, कह रही है ल्यूसेनिया ल्यूकोसिफेला। आंसर अच्छा लग रहा है, आग लगाने वाला नाम लग रहा है, आग लगाई होगी इसी ने। नहीं बेटा ये नहीं है, ये नहीं है, ये तो नहीं है, ठीक है। हाँ आगे फास्फोरस होता है, तुमने माचिस में देखा ना, वो फास्फोरस आग लगाने के लिए जिम्मेदार होता है। बॉम्बैक्स, कुछ बच्चे दे रहे हैं बॉम्बैक्स सीवा, अच्छा इनका आंसर कुछ कंसीडरेबल लगा। <laughs> सोनम आंसर बॉम्बैक्स, बहुत अच्छे। Sonali answer, Sharad Tectona grandis timber, अरे रुक जा बेटा। हाँ भूमिका बताओ बताओ। <laughs> आंसर दे रहे हैं डी, और डी आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर एकदम सही। बॉम्बैक्स सीवा जो होता है दोस्त, ये हमारा मैच बॉक्स बनाने के लिए जिम्मेदार होता है। जैसे आप देख रहे हो ना लकड़ी, ये लकड़ी को ना काटा कैसे जाता है, पहले तो देखो दोस्त इसकी ना एक सीथ बना ली जाती है। सीथ, सीथ का मतलब समझते हो ना, पतली एकदम से सीथ ऐसी, ठीक है ना, पतली परत। उस परत को फिर इसके बाद में काट दिया जाता है। इसके बाद बस इसमें से ये अलग अलग करते चले जाओ, अलग अलग करते चले जाओ, यही मैच बॉक्स क्या है पूरे बन जाएगा। लोग तो घर बना देते हैं मैच बॉक्स को, देख रहे हो ना, ये नई एक टेक्निक बनाए है। चलो छोड़ो, अब तुमसे नया क्वेश्चन आया, कहोगे सर मैच बॉक्स तो बनवा दी हमने, छोटे पे पेंसिल बहुत चलाई, और उस पेंसिल के लिए पेंसिल का पीछे वाला पार्ट दोस्त, पीछे क्या पूरी कवरिंग पूरी लकड़ी की थी ना, वो लकड़ी कौन सी यूज की थी पेंसिल में, जिसको हम चबाते थे, जिसको हम चबा लेते थे, वो लकड़ी कौन सी थी बताओ, उसमें कौन सी लकड़ी यूज की? लकड़ी, लकड़ी लिखते लिखते कभी तुमसे किया हुआ है क्या? हमने बहुत बार लकड़ी लिखते लिखते लड़की लिख दिया है, ऐसा हुआ तुमसे कभी? हुआ होगा, कॉमन एरर है, ठीक है। लकड़ी जलती है लेकिन लड़की नहीं, हाँ, ऐसा नहीं बोलते, अच्छे बच्चे हो ना तुम, ऐसे नहीं बोलोगे। <laughs> चलो देखिए दोस्त 48 देख रहे हैं, लेकिन हमारे सेशन में लाइक मात्र 30। ये नाइंसाफी मेरे साथ क्यों होती है मैं नहीं जानता, लेकिन हाँ बुरा लगता है, बुरा तो लगता है। आंसर सबके आ गए, कह रहे सर सब अपना अपना आंसर दे दिए, कुछ कह रहे हैं हुआ तो है। <laughs> अंकित सा सरोज, लड़कों के साथ अक्सर होता, अक्सर हो जाता है, लड़कियां ऐसी नहीं करती हैं, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा हमारा सेड्रस डिओडारा। सेड्रस डिओडारा का प्लांट जो होता है दोस्त, ये, ये क्या करता है, ये डिओडारा प्लांट क्या करता है, मैच बॉक्स जो हम मैच बॉक्स कह रहे हैं क्या, वो उसके पेंसिल बनाने के लिए बहुत जिम्मेदार होती है। पेंसिल जिसमें जो सर लकड़ी लगी होती है ना, ये देख रहे हो ना, हाँ यही यही यही, ये दोस्त क्या है, <laughs> ऐसी वाली पेंसिल भी देखी होगी तुमने, चलाई होगी छोटे पे। इसमें क्या था, इसमें दोस्त रबड़ भी लगी होती थी, इसे बिगाड़ देते थे। लेकिन आज भी हम जैसे अपने काम करते हैं ना, पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहे हैं, पेंसिल से लिखने में बहुत मजा आता है। अगर आप बड़े हो गए हो ना, पुरानी चीजों से कनेक्ट रहना मतलब अच्छा लगता है यार। और अभी भी हम लोग क्या करते हैं, जैसे हमारे यहाँ तो नॉर्मल है कि हम जब अपने नोट्स बना रहे होते हैं, अभी भी पढ़ के आना पड़ता है बहुत सारी चीजों को, तो जब नोट्स बना रहे होते हैं तो हम अभी भी पेंसिल यूज करते हैं। दो फायदे, एक तो आज बना लिए कल बिगाड़ भी सकते हो, ठीक है, और दूसरा दूसरा मजा आता है यार, सच में लगता है कि यार कुछ लिख रहे हैं, है ना, फील आता है। ट्राई क्या करो यार, पेंसिल यूज क्या करो तुम लोग भी, ठीक है, कब तक यार ये सब छोड़ो। अगला क्वेश्चन, बिटर पिथ, एक एक बिटर पिथ होती है किसमें, एप्पल में। सर ये क्या होती है पिथ, तुम्हें अभी एप्पल दिखाएंगे बढ़िया सा, ठीक है। I apple in a day keep away in from the doctor, doctor से दूर रखता है दोस्तों एक एप्पल, ठीक है ना, खाया करो, हम नहीं खाते हैं तुम खाया करो <laughs> हम नहीं खाते हैं कोई बात नहीं, तुम खाओ, ठीक है। बिटर पिथ जो होती है किसकी डिफिशियंसी के कारण, बोरान, कैल्शियम, जिंक या मोलिब्डेनम। दोस्त हम तुम्हारे सामने, हमने तुम्हें गारंटी दिया था ना, हम तुम्हें इतने फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर करा देंगे इस क्लास में, तुम किसी क्रॉप पे जाओगे, किसी क्रॉप में कभी भी तुम कहोगे सर ये हमने करा हुआ इस क्लास में, इतना मेरी गारंटी है, आपको जरूर मिलेगा, इसी क्लास से मिलेगा, किसी एग्जाम में भी। सारे फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर आपको इसी क्लास में कराएंगे हम। कैल्शियम, कैल्शियम बिल्कुल, शिवानी, शरद, सोनाली, भूमिका, अद्वैत, बानू, वाह बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, गजब कर दिए तुम। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा कैल्शियम। बिटर पिथ जो होती है, आप नॉर्मल देखते हो ना, ये देख रहे हो ना, बिटर का मतलब कड़वे, पित्त का मतलब दोस्त कुछ नहीं, छेद ऐसे समझो। और ये देख रहे हो ना, ये हल्का हल्का सा आपको दिख रहा होगा, ये सेव में, हाँ ये देखिए किनारी सड़ जाती है, बीच में हल्का हल्का सा दाग देखते हैं और हम निकाल के खा लेते हैं, ऐसा भी करते हैं ना, निकाल के उतना खा लेते हैं दोस्त। ये बिटर पिथ है और ये कैल्शियम की कमी के कारण देखा जाता है, ठीक है, देख लिए, समझ लिए, बहुत अच्छी बात। अगला क्वेश्चन देखो, आज सारे सारे नए क्वेश्चन है दोस्त, सम्मान करो इनका, ठीक है, सेशन को लाइक करते रहा करो। इंडिया कर एक बार तो लाइक कर दी, कितने बार करें, दोबारा मत करना दोस्त, लाइक चला जाता है फिर, <laughs> ठीक है। India's rank in the natural rubber production, natural rubber production में भारत की रैंकिंग क्या है, फर्स्ट, सिक्स, थर्ड या फिर सेकंड आफ्टर थाईलैंड। थाईलैंड के बाद दूसरी हमारी ही है, क्योंकि थाईलैंड तो सबसे नंबर एक पे है किसमें, हमारा रबर प्रोडक्शन में, रबर प्रोडक्शन में। अब हमें जल्दी से आंसर दो, फर्स्ट, सिक्स, थर्ड या फिर क्या है सेकेंड आफ्टर थाईलैंड। हाँ आंसर बच्चे दे रहे हैं, एक तो फोर्थ दे रहे हैं, थर्ड दे रहे हैं, थर्ड दे रहे हैं, डी भी दे रहे हैं, सेकेंड भी दे रहे हैं, मतलब तुमने कोई आंसर छोड़ा नहीं है। तुमने कहा आंसर सब लगा देंगे अपने हिसाब से समझ के, जो सही हो वो रख लो, बाकी हमें वापस कर दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तुम्हारी बात कहना कहना ठीक है, तुम देखो ऐसा है कुछ भी कह सकते हो, हम नहीं कुछ कह सकते। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सिक्स। क्या हो जाएगा, सिक्स। कहोगे सर ऐसा है सिक्स है रैंक, हाँ दोस्त सिक्स है।
भारत में नेचुरल रबर प्रोडक्शन में सिक्स रैंक है, लेकिन भारत ना, भारत एक्सपोर्ट कतई नहीं कर पाता भाई। रीजन क्या है? हम लोग नेचुरल रबड़ का सबसे ज्यादा प्रयोग करने वाले वर्ल्ड में सबसे नंबर एक पे हैं। सबसे ज्यादा अगर कोई प्रयोग कर रहा है ना वो हम ही हैं। बना भी रहे अगर हम अच्छी खासी तो प्रयोग भी कर रहे हैं। हमने टायर ट्यूब से लेकर जो भी चीजें हैं सब रबर, नेचुरल रबर का ही प्रयोग कर रहे होते हैं। अब रबर की बात कर ही रहे हो तो छोटी छोटी सी और रबर के बारे में चीजें देखना, क्वेश्चंस हैं बहुत अच्छे हैं, हो सकता है आपको कभी देखने को मिले। ये रबर देख रहे हो ना दोस्त, इसमें एक क्रिया होती है, उस क्रिया का नाम अभी हम नहीं बताएंगे, उस पर क्वेश्चन है अपना। और उसमें क्या करते हैं, इसमें कट लगा देते हैं और कट लगाने के बाद में ये दूध निकल के आता रहता है, ये इसकी प्रोसेसिंग करते हैं, प्रोसेसिंग करके जम जाता है और ले एक में सीट बन जाती है, वही सीट हम लोग फिर क्या रबर मानते हैं, वही हमारी क्या होती है, यूज की जाती है। और ये कटिंग थोड़ी थोड़ी देर में क्या, जैसे मान लो अभी हमने इतना कट किया, फिर जब यहां से दूध निकलना बंद हो गया तो थोड़ा सा नीचे करके, अरे ये सब मिल्क ऐसा निकलता है, यही हमारी रबर होती है, ये प्लांट की छाल से निकल रही होती है, ठीक है ना। अच्छा देखा होगा कड़ैल का पौधा, देखा क्या? कड़ैल के पौधे में अक्सर तुमने ऐसा मिल्क निकलता हुआ देखा होगा, देखा ना? हाँ चलो आ जाओ भाई अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन है, which of the following hormone increase the latex flow in the rubber. Latex, अब बताओ दोस्त, latex flow in the rubber कौन बढ़ा देता है? ये रबर जो है ना दोस्त, ये लैटेक्स, ये जो आपको ये निकल रहा है ना पदार्थ व्हाइट, लैटेक्स है, इसका बहुत ज्यादा यूज होता है। जल्दी से बताओ। हाँ मेडिकल स्टोर गए हो ना कभी? <laughs> नहीं गए, कहते सर अभी छोटे हैं, कोई बात नहीं। जो बैरियर यूज किए जाते हैं ना, हाँ प्रिकॉशंस, ठीक है ना, तो दोस्त वो भी, वो किसके बने होते हैं? वो लैटेक्स के ही तो होते हैं, लैटेक्स के ही तो बने होते हैं। लैटेक्स जो हमारी रबड़ होती है ना, उसी के बने होते हैं बैरियर्स जो हम आ, क्या यूज कर किए जाते हैं, ठीक है ना। बाकी आप समझदार हो, सब जानते तो हो ही <laughs> कोई छोटा नहीं रह गया आजकल, ठीक है। चलो बताओ, हाँ लेटेक्स फ्लो को कौन इंक्रीज कर देता है? लेटेक्स फ्लो को दोस्त इंक्रीज कर देता है हमारा इथाइलिन। कौन है? इथाइलिन, याद रख लेना, कौन है? इथाइलिन। आंसर हो जाएगा ए, ठीक है। चलो हाँ अब बताओ, रबर एक्सट्रैक्टेड जो किया जाता है, रबड़ क्या है? हमने तुम्हें एक प्रोसेस दिखाई थी दोस्तों, उसमें क्या है, ऐसे ऐसे करके मिल्क फ्लो कर रहा था, ठीक है ना, फ्लो कर रहा था। वो प्रोसेस को क्या कहते हो? पॉपिंग, टॉपिंग, टैपिंग या फिर रेटिंग? अब जल्दी से बताओ, जल्दी से आंसर दो। पॉपिंग, टॉपिंग, टैपिंग या फिर क्या है दोस्त, रेटिंग। जल्दी से आंसर दो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुमने ऐसा देखा नहीं होगा। हाँ जल्दी से बताओ।
हाँ बिल्कुल सही, सबका आंसर सही और भैया मजा आ गया, तुमने एकदम सही लगाया। रेटिंग जूट में होती है, बिल्कुल निहारिका, बिल्कुल आंसर सही है। Answer C C C C C, answer C दे रहे हैं, टैपिंग, बहुत अच्छे। अच्छा तुमने एलिमिनेशन लगाया इसमें और ये हमें अच्छा लगा क्योंकि एलिमिनेशन से ही ये क्वेश्चन किया जा सकता था। पॉपिंग जानते हैं, टॉपिंग जानते हैं दोस्तों, फिर रेटिंग जानते ही हैं, टैपिंग नहीं जानते थे। और जो हमारी रबड़ में एक क्रिया होती है वो कौन सी होती है? टैपिंग होती है। ये याद कर लेना, तुमने अभी तक नहीं पढ़ा होगा तो कोई बात नहीं, लेकिन अब पढ़ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी आपको देखने को ऐसे मिल सकते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ बच्चा, आगे आ जाओ। ये देखो क्या है हमारी, यही है जिसको हम बता रहे थे क्या, टैपिंग। और टैप करके क्या दोस्त, ऐसे ऐसे करके टैप करते जाते हैं, टैप करते जाते हैं, टैप करते जाते हैं, और ये क्या हमारा, ये इकट्ठा हो रहा है, ठीक है ना, देख लिए हम। और देखो पूरे बाग हैं, सब में लगा के कटोरा दोस्त क्या लगा के रख दिया जाता है, आए सवेरे फिर उठा के लिए चले गए। और ये एक में नहीं है, पूरे जंगल में यही काम है, कटोरा बंधे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक बच्चा था हमारा अभी आंसर दे रहा था, अब देना है, देखो बेटा बताओ, miracle forest tree is known as, miracle forest tree किसे बोलते हो? टीक को, सुबबूल को, कॉटन वुड को या फिर कैजुराइना को? किसको? जल्दी से आंसर दो। मिरेकल फॉरेस्ट ट्री किसको बोलते हैं? आंसर दो बच्चा। हाँ टीक टीक टीक, तुम ना, हमको मालूम था तुम यही कहोगे। और मिरेकल forestry किसे बोलते हैं? सुबबूल को बोलते हैं। किसको बोलते हैं? सुबबूल को बोलते हैं। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसीलिए लेके आए थे, हमें मालूम था तुम गलत कर दोगे। <laughs> कहोगे सर ऐसा क्या है, तो फिर अगर क्वेश्चन हमें ये सही समझ नहीं आया, अभी रुको तो बता रहे, एक मिनट रुको, पहले इसका आंसर याद कर लो दोस्त, क्या है? सुबबूल को मिरेकल फॉरेस्ट ट्री बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन वही कर लो जो तुम चाहते हो। किंग ऑफ टिम्बर क्या है, जल्दी से बताओ। किंग ऑफ टिम्बर ये क्या है? <laughs> अब बता दो भाई, अब बता दो किंग ऑफ टिम्बर किसे कहते हैं, ठीक है। उसका आंसर बिल्कुल सही है, सुबबूल, याद कर लेना। आप किंग ऑफ टिम्बर बताओ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुम इसमें कंफ्यूज हो जाते हो, ठीक है ना। वो अलग था, ये अलग है। हाँ बिल्कुल सही। और दोस्त देखने वाले 63, लेकिन हमारे साथ नाइंसाफी बराबर देखी जा रही है और इसको लेके हम जाएंगे ऊपर तक, ठीक है ना। आंसर क्या हो जाएगा? टिक्टोना ग्रैंडिस। ये तो समझ गए ना, ये तो पता है, बिल्कुल, बहुत अच्छे बच्चा। हाँ कौन से टॉपिक के क्वेश्चन है साल्वी यादव? हमने ना कभी भी अपने टॉपिक डिसाइडेड नहीं कर रखे हैं, हमने सुबह पहले आते आते क्लास में सारे टॉपिक्स आपको बताते हैं, हम सारे लेते हैं। आज forestry के क्वेश्चंस थोड़े से ज्यादा कर दिए हैं, ठीक है, बाकी डिसऑर्डर भी हैं, देखने को तुम्हें फिशरीज भी मिल सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, ठीक है। Calyx and splitting is, calyx splitting जो होती है, कैलिक्स इंड स्प्लिटिंग बोलते हैं, चलो ठीक है। Calyx end splitting is the physiological disorder of, किसका डिसऑर्डर है जल्दी से बताओ।
कैलिक्स एंड डिस स्प्लिटिंग, इंड है ये, कैलिक्स इंड स्प्लिटिंग किसका डिस, जो हमारा फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है, कार्नेशन का, रोज का, क्राइसेंथेमम या फिर हिबिस्कस। आंसर दो बेटा, बहुत जल्दी से आंसर दो। हाँ हाँ, रोज में बोरान डिफिशियंसी नहीं, नहीं, आंसर दो। <laughs> रोज में नहीं है। कैलिक्स जो है दोस्त, ये पहली बात तो कैल्शियम से होता है, ठीक है, बिल्कुल कैलिक्स स्प्लिटिंग, ठीक है, नॉर्मली देखने को मिलता। और किसमें देखने को मिलता? कार्नेशन में देखने को मिलता है। कार्नेशन तुमने प्लांट देखे होगे बिल्कुल। कैलिक्स क्या होता है? कैलिक्स इसका ये वाला पार्ट होता है कैलिक्स, ठीक है ना, कैलिक्स करोला देखा होगा। हाँ, अगर नहीं देखा तो कैलिक्स बताया तुम्हें कैसे? तुमने बैंगन देखा क्या? बैंगन का दोस्त वो ऊपर वाला का जहां से बैंगन लटका हुआ दिखता है वो क्या था? वो कैलिक्स ही था। वही वाला पार्ट ये है। देखो दोस्त, ये हमारा जैसे क्या हो जाता है, खराब हो जाता है, तो ये जो ऐसे फूल था ऐसे, वो ऐसे हो जाता है और ऐसे हो गया, खराब हो गया। ये दोस्त क्या कैलिक्स स्प्लिटिंग बोलते हैं। कैलिक्स स्प्लिटिंग फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर किसका? कार्नेशन का है, याद कर लेंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, the application of foreign material to the cloud to induce precipitation. मतलब तुम्हें क्या कराना है? देखो तुम समझ गए होगे क्वेश्चन की लैंग्वेज थोड़ी सी हमने टफ रखी है। The application of foreign material, तुम कोई चीज क्या कर रहे हो, क्लाउड्स पे डाल रहे हो और उससे क्या करा रहे हो, क्लाउड से आप प्रेसिपिटेशन यानी कि बारिश ले रहे हो, यानी हम लोग कह सकते हैं ना आर्टिफिशियल रेन करा रहे हो। क्या करा रहे हो? आर्टिफिशियल रेन करा रहे हो। और ये रेन अभी अभी भारत में टेस्ट की गई है, चाइना बहुत इसमें आगे है, चाइना अमेरिका, लेकिन भारत के आईआईटी कानपुर ने, किसने? आईआईटी कानपुर ने इसका सफल परीक्षण कर लिया। भारत की बात करो, सबसे पहले मुंबई में क्या हुआ था, मुंबई में ये देखा गया था, क्लाउड सीडिंग जो है करके देखी गई थी, ठीक है ना। अरे यार नाम ले लिए, हाँ आंसर क्या हो जाएगा? आंसर भी खैर तुम लोग सब आंसर दे दिए थे, कोई बात नहीं, आंसर सबका आ गया था। आंसर क्या था? क्लाउड सीडिंग। क्या है? Cloud seeding. और क्लाउड सीडिंग में करते क्या है, दो एलिमेंट हमको याद रखने हैं, एक है NaCl जो हम लोग किसके लिए, वार्म के लिए यूज करते हैं, और कोल्ड के लिए AgI जिसको हम लोग सिल्वर आयोडाइड बोलते हैं, ठीक है, याद रहेगा। इसमें क्या करते हैं, इसको ऊपर से जाके छिड़क देते हैं और ये क्या करता है दोस्त, नमी को क्या करता है, ले लेता है। अगर तुमने घर में अपने नमक रखा हो तो नमक देखना, अच्छा खासा सूखा भुरभुरा नमक, पानी को क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, और थोड़ा सा मसूदा होने के बाद, मतलब थोड़ा सा उसमें नमी एब्जॉर्ब करने के बाद क्या हो जाता है, वो आपकी डिब्बी से बाहर नहीं निकलता है बरसात में। रीजन क्या है दोस्त, क्योंकि वो नमी को एब्जॉर्ब कर लेता है। बस क्लाउड के ऊपर नमी थी, हमने एब्जॉर्ब कराया, पानी तुरंत नीचे आ गया। ये काम है हमारा, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन है, the stage of tussar silk will undergoes the diapause. देखो अब सिल्क वॉर्म भी आ गया इसमें। बताओ stage of the tussar, tussar जो हमारी सिल्क होती है ये हमारी डायपॉज में जाती है, अंडरगोज डायपॉज। कौन सी स्टेज जाती है? एडल्ट, फीमेल मॉथ, या फिर हमारी क्या है, लार्वा, या फिर प्यूपा। जल्दी से आंसर दो। हाँ हाँ बच्चा बिल्कुल सही है, अंकित साहू बिल्कुल सही आंसर दियो, वाह बच्चा वाह।
लेकिन तुम लाइक नहीं कर रहे हो, जो बच्चे लाइक नहीं कर रहे ना, बस बस वही हम देख रहे हैं। ग्राम पंचायत, सर हिंदी वालों के लिए कुछ दिया बनाया रखा करो प्लीज। दया, दया ऐसे ही है ना कि हिंदी वाली एक क्लास अलग से हमने चालू कर दी, प्योर हिंदी बोलते हैं हम, उसमें अंग्रेजी नाम नहीं लेते हैं। हालांकि हमको हिंदी अंग्रेजी में इतनी समस्या है नहीं, हम भी हिंदी मीडियम के ही छात्र हैं, हमने भी उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले से ही अपनी पढ़ाई को पूरा किया है, ठीक है ना। हाँ हाँ चलो बताओ बताओ बाबू, आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा प्यूपा। क्या है? प्यूपा। प्यूपा जो है, हाँ कुछ बच्चों का सोनम शर्मा आंसर सही है, भूमिका का आंसर सही था, दीक्षा का सही था, बहुत अच्छे बच्चा। हाँ जिनका आंसर सही था बता दे रहे हैं। डाई जो हमारी टेसा सिल्क वार्म है कौन सा डाइपोज में जाता है? प्यूपा जाता है। कौन जाता है? प्यूपा, याद रखेंगे। चलो अगले क्वेश्चन में आ जाओ। अगला प्रश्न है major pollinating agent in the cucurbits. Cucurbits जिनको हम लोग मेजरली किसमें लगाते हैं? जायद सीजन में लगाते हैं, जायद में, ठीक है ना, जायद। दोस्त ये हमारे मेजर पॉलिनेटिंग एजेंट कौन से होते हैं? हनी बी है, हाउस फ्लाई है, आंट है या फिर हम्बल बीज है। जल्दी से आंसर दो। कह रहे सर आप ऐसे सब्जेक्ट पढ़ाओगे ही नहीं, ये एंटोमोलॉजी का है, ये लाओगे नहीं। हाँ सही है, हम्बल बी ये भी एंटोमोलॉजी, ऐसा क्यों लाओगे आप? <laughs> तुम दिमाग लगा लोगे हमें मालूम है, लेकिन हाँ आंसर सही होना चाहिए <laughs> इसमें किसी का गलत नहीं होना चाहिए। मालूम है, कह रहे सर क्या है आपके पास सब्जेक्ट तो यही है हनी बी वाला, पक्का वही लेके आए होगे। <laughs> तुम लोग बहुत दिमाग लगाते हो। आंसर क्या हो जाएगा? हनी बी। हनी बी दोस्त ऑनियन में, ऑनियन में 93% तक क्या है प्रोडक्शन को इंक्रीज कर देती हैं, सनफ्लावर में इंक्रीज कर देती हैं। अगर हम लोग बात करते हैं नॉर्मल हर एक क्रॉप में क्या करते हैं बहुत अच्छे से इंक्रीज, मतलब गुने में समझो एक तरीके से ऑनियन के प्रोडक्शन को 2 टाइम्स कर सकती हैं नियर अबाउट, समझ रहे हो। ये कौन है? ये हनी बी। हनी बी मेजरली अगर बात करो ना तो मेजरली हम लोग इसमें नहीं रखते उनको, उनको हमने रखा इसीलिए वो पॉलिनेटिंग एजेंट है। हम उनसे हनी लेने की बात नहीं करते हैं, हम उनसे पॉलिनेशन मेनली हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी पॉलिनेशन है, उससे पॉलिनेशन होगा, क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज करेगा। हनी तो ये बना ही लेंगी, नेक्टर तो ये ले ही जाएंगी, ठीक है ना, ये ठीक है, ये हम लोग सब एपीकल्चर में पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखो, treatment for quality in litchi done with the, कौन से एलिमेंट का ट्रीटमेंट करके क्वालिटी ऑफ लीची को क्या कर सकते हो आप, इंप्रूव कर लेते हो। बताओ क्वालिटी ऑफ लीची को इंप्रूव कर लेते हो, इथेफोन, सल्फर, जिंक या फिर कैल्शियम, जल्दी से आंसर दो। हाँ नहीं, के के इंटर कॉलेज वाले नहीं हैं हम, ठीक है ना। <laughs> अच्छा अंकित साहू सीएसए से हो, अरे वाह, तब तो तुमसे मिलते हैं अभी 4 दिन बाद हम सीएसए ही आ रहे हैं। <laughs> 4 दिन बाद अभी हम तुम्हें सीएसए मिलने वाले हैं। अपनी क्लास कानपुर से चलेगी। <laughs> 4-5 दिन अपनी क्लास कानपुर से ही चलेगी।
ठीक है, चलो बताओ आंसर। इथेफोन, सबका आंसर सही है। आंसर क्या हो जाएगा? इथोफोन। इथोफोन से क्या करते हैं हम लोग? इथोफोन से हम लोग इंक्रीज कर देते हैं किसकी? क्वालिटी लीची की, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन में आ जाओ। प्रिंसिपल्स ऑफ मरकरी बैरोमीटर, जो हमारे मरकरी बैरोमीटर है उसका प्रिंसिपल सबसे पहले डिस्कवर किसने किया था? यानी बैरोमीटर यानी वही एटमॉस्फेरिक प्रेशर जान, जानने वाला, और सबसे पहले जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जानने का काम किया था वो कौन से? टेरिसेली, अरिस्टोटल, पिलनी या फिर हमारे गैलीलियो। जल्दी से आंसर दो, जल्दी से आंसर दो। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, मेट्रोलॉजी के क्वेश्चन है। कहोगे सर ये क्या क्या है इसमें? हमने तुम्हें बताया ना, आपको एपीकल्चर से लेके सेरिकल्चर भी मिली, एपीकल्चर भी मिल गई आपको, देखो ये मेट्रोलॉजी भी मिल गई, forestry भी दिखी थी, ठीक है ना। सारे सब्जेक्ट आपको देखने को रोज मिलते रहेंगे ऐसे ही। टेरिसोली बिल्कुल सही आंसर जो बच्चे ए दे रहे हैं ना, बहुत अच्छे। तेजश्री को ना बहुत अच्छे बेटा, सीबी तुमने बहुत अच्छा काम किया। सोनम, हमने लग नहीं रहा था तुम लोग इतना अच्छा दोगे, वाह। सुंदरशन बहुत अच्छे, आंसर सबका सही है। ए टेरिसोली जो थे सबसे पहले ये क्या किए थे? सबसे पहले हमारा मरकरी बैरोमीटर को क्या किया था? डिस्कवर किया था, इसके प्रिंसिपल दिए थे। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, यही नहीं जियोग्राफी में भी बहुत पूछा जाता है दोस्त, ये यही नहीं दोस्त एसएससी तक में ये क्वेश्चन आया है, ठीक है ना, एसएससी तक में ये क्वेश्चन पूछा गया है। टेरिसोली जो सबसे पहले मरकरी बैरोमीटर की खोज करते हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, बताओ। नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी कहां पर है? नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी कहां पर है? बच्चे कभी-कभी कंफ्यूज रहते हैं, लेकिन हमने बहुत नेट पे सर्च करता हूं, कभी-कभी लिखते हैं कि बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी जो है वो हमारी वहां है, लेकिन क्या है दोस्त, हाँ चेन्नई में, ठीक है ना। बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी है वो चेन्नई में है, और बोलते हैं बायोडायवर्सिटी बोर्ड है उसका जो हेड ऑफिस है वो न्यू दिल्ली में है, ठीक है ना। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हम नेट पे सर्च करते हैं जब भी, तो तुम्हें मिलेगा नेशनल बायोडायवर्सिटी बोर्ड हो या फिर अथॉरिटी हो, दोनों एक ही चीज है और दोनों कहां पर हैं? चेन्नई में ही है, चेन्नई तमिलनाडु में ही है, ठीक है ना, ऐसे बोलते हैं। और यही हमारा सही भी है, दोनों अच्छे हमसे बायोडायवर्सिटी बोर्ड का है चाहे बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी का है, चेन्नई ही होती है। क्या होती है? चेन्नई, ठीक है, तमिलनाडु में है। नेशनल बायोडायवर्सिटी बोर्ड या फिर अथॉरिटी जिसका हेडक्वार्टर कहां पर है? चेन्नई तमिलनाडु में है। इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 2003 में हुई थी। द एक्ट इज फैसिलिटेटिंग, क्या एक्ट थे इसके? इसका एक्ट था regulating the diverse advisory body for the government of India on the issue of the conservation, sustainable use of biological resources and fair equitable sharing of benefit. समझ रहे होगे दोस्त, सारी चीजों को एक तरीके से क्या बैलेंस बना के रखना है। और इसमें डॉक्टर बी बी माथुर हैं जो लेटेस्ट चेयरपर्सन बन गए हैं किसके? एनबीए, जिसको हम लोग नेशनल बायोडायवर्सिटी बोर्ड बोलते हो या नेशनल बायोडायवर्सिटी अथॉरिटी बोलते हो, ठीक है, याद रहेगा।
ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला है, बताओ किसको बोलते हो आप, हम लोग controlling centre of the cell, cell का कंट्रोलिंग सेंटर। सेल की बात करते हो तो एक सेल में हमारा जो दोस्त क्या होता है, माइंड होता है, वो कौन होता है, न्यूक्लियस होता है। और जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है वो पावर हाउस होता है। इसके बाद एक हमारा और इसके अलावा दोस्त हमारा इसमें पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट, और क्लोरोप्लास्ट जो है डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, माइटोकॉन्ड्रिया डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, राइबोसोम जो क्या है सिंगल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है। ये दोनों डबल मेम्ब्रेनस है। राइबोसोम कैसा सिंगल हमारा नॉन मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है। क्या बोल रहा हूं मैं, नॉन मेम्ब्रेनस, जिसको नंगू पांडे बोलते हो, ठीक है ना। चलो आंसर याद रहेगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाएं। आंसर क्या हो जाएगा, न्यूक्लियस। जो हमारा कंट्रोलिंग है या दिमाग बोलो, कोशिका का दिमाग कौन है बेटा, न्यूक्लियस होता है। बताओ अगला क्वेश्चन है हमारा, ideal temperature for the mechanical drying. Mechanical drying मालूम है ना? हाँ, अरे यार मतलब सुखाना है किसको, किसको सुखाना है? अरे किसी भी चीज को आप ग्रेन्स को, सीरियल्स को, किसी चीज को अगर आप सुखाते हो, अगर मैकेनिकली सुखा रहे हो तो उस ड्रायर का टेम्परेचर कितना होना चाहिए? 35, 40, 28 या फिर 36। देखो ज्यादा टेम्परेचर कर दिए ना बेटा भुंज जाएगा, भुनना जानते हो ना, भुन जाएगा, तो ज्यादा टेम्परेचर भी नहीं कर सकते। कम टेम्परेचर पे लॉन्ग टाइम के लिए ज्यादातर क्या करते हैं हम लोग, ड्राई करने का प्रयास करते हैं अगर उसे हम रखना चाहते हैं, ठीक। तो आइडियल टेम्परेचर जो होता है वो कितना होता है, जल्दी से आंसर दो। ये agriculture engineering है दोस्त, ये क्या है, agriculture engineering. तुम्हें हर रोज कुछ ना कुछ अच्छे क्वेश्चंस मिलते जाएंगे, ठीक है ना, भरोसा रखो मेरे ऊपर दोस्त। तुम्हें हम ना ऐसा कुछ देने वाले हैं इस क्लास से, तुम्हें लास्ट तक हम विश्वास दिलाते हैं। नाबार्ड का एग्जाम देने जाना, ibps afo का एग्जाम देने जाना, या आप एमएससी का एग्जाम देने जाना, या फिर आप दोस्त एनएससी यानी नेशनल सीड कॉर्पोरेशन जिसे बोलते हो, या इफको का एग्जाम देना। अगर इनके क्वेश्चन हमसे अगर बाहर निकल जाए इस क्लास से जो हमने सब्जेक्ट ले रखे हैं, तो दोस्त इस क्लास में आके कमेंट कर देना, सर आपने जो पढ़ाया वो नहीं आया। कमेंट करना आके, हमको कोई बुरा नहीं लगेगा। लेकिन दोस्त हम तुम्हें जो क्वालिटी दे रहे हैं ना, ये तुम्हें यूट्यूब पे तो कोई नहीं देगा, I am sure, ठीक है ना, guaranteed. Puja Maurya thank you, ठीक है। बताओ दोस्त आंसर क्या हो जाएगा, 40 डिग्री सेंटीग्रेड। कितना हो जाएगा, 40। मैकेनिकली ड्राई करने के लिए 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर ऑप्टिमम माना जाता है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। अगला क्वेश्चन है Indian Institute of Remote Sensing, Indian Institute of Remote Sensing कहां पर लोकेटेड है? बैंगलोर, देहरादून, अहमदाबाद या फिर हमारा क्या हैदराबाद। आंसर बहुत अच्छा है इसका, जल्दी से आंसर दो। Indian Institute of Remote Sensing कहां पर है?
हम्म हैदराबाद, तीसरी गोना हैदराबाद, अरे वाह, हाँ देखो हैदराबाद दे रहे हैं ना आंसर, वाह भैया वाह। कुछ बच्चे बी दिए हैं देहरादून, अच्छा हाँ रवि पांडे दिमाग लगाया है बच्चे ने, सुंदरम बहुत बढ़िया, देखिए सब गिर गए। रवि पांडे तुम सही हो, तुम सही हो, सुंदरम भूमिका देहरादून, बढ़िया। आंसर क्या है दोस्त? देहरादून। और देखो इसको क्या है, जैसे रिमोट सेंसिंग देखा, अरे यार पक्का वहीं होगा, बेंगलोर ना बहुत अच्छी, हैदराबाद ना बहुत अच्छी सिटी है, वहीं होगा। और दोस्त आंसर यही गलत कर देते हो, इसीलिए तो प्रैक्टिस आपके लिए जरूरी हो जाती है, इसीलिए तो प्रैक्टिस जरूरी हो जाती है। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आप गलत कर रहे हो। आंसर क्या हो जाएगा? Dehradun. Indian Institute of Remote Sensing कहां पर है दोस्त? देहरादून, ठीक है ना। चलो नहीं आता था ना, गलत हो गया, कोई बात नहीं दोस्त, ऐसे ही तो आप धीरे धीरे जान जाओगे, <laughs> ऐसे ही धीरे धीरे जान जाओगे। अगले क्वेश्चन में आ जाओ। Most resistance component for the decomposition. जब आप अपने मटेरियल को क्या करते हो, सड़ाने का काम करते हो, ठीक है ना, डिकम्पोज करने का काम करते हो, तो रेजिस्टेंस टू डिकम्पोज मतलब जल्दी नहीं सड़ेगा दोस्त, बहुत देर लगेगी। यानी कि उसमें सीएन रेशियो क्या है हमारा, सीएन रेशियो दोस्त कैसा हो जाएगा, नाइट्रोजन उसमें लो है, कार्बन उसमें हाई है, दैट मीन दोस्त वो हमारा सीएन रेशियो उसका हाई है, ठीक है ना। ऐसा कौन सा चीज है, सेलुलोज, प्रोटीन, अमीनो एसिड या फिर हमारा क्या दोस्त लिग्निन। जल्दी से आंसर दो, जल्दी से आंसर दो। बिल्कुल लिग्निन है। लिग्निन क्यों दोस्त, इसमें ना हमारा फाइबर पाया जाता है, कार्बन कंटेंट ज्यादा है, नाइट्रोजन है नहीं, इसलिए क्या करेगा, बहुत देर लगाएगा दोस्त, क्या है हमारा डिकम्पोज होने में, सड़ने में। लिग्निन ऐसा कंपाउंड है। क्या आंसर हो जाएगा? लिग्निन। आंसर सभी का सही है, ऑल इज करेक्ट, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन में आ जाओ, बताओ Frenching and trunk tree occur due to the deficiency of, ये क्या है फ्रेंचिंग एंड ट्रुंग दोस्त, ये ट्री में क्या है, एक डिसऑर्डर है फ्रेंचिंग एंड टुंग, ये क्या होता है चलो अभी बताते हैं। पहले तुम आंसर बता दो एक बार, हमें मालूम है तुम तुक्का लगाओगे, लगा दो फिर तो हम बता ही देंगे तुम्हें, ठीक है ना। इसमें प्ले जो हमारा प्लांट होता है छोटा रह जाता है और तो उसकी ब्रांचेस क्या होती हैं, डगमगा डगमगा के निकल रही होती हैं। ये हमारा फ्रेंच एंड टुंग जो ट्रीज में अक्सर देखा जाता है, और ये मेनली किसकी डिफिशियंसी के कारण होता है, बता बच्चा, बताओ बच्चा किसकी डिफिशियंसी के कारण? <laughs> सबका अलग अलग। पूजा मौर्य कह रही हमको नहीं पता सर, हम सीधे बता देते, भूमिका कह रही नहीं पता सर, कोई बात नहीं, आंसर सब लोग जान जाओ बेस्ट दोस्त। क्या है हमारा एमएन, मन, <laughs> ठीक है ना, मैग्नीज है जो, उसकी कमी के कारण ऐसा होता है, ठीक है ना, याद रहेगा। ये हमारा मैग्नीज है। इसमें हमारी पत्तियां क्या होती हैं दोस्त, थोड़ी थोड़ी खराब हो जाती हैं। एक्चुअली में इसमें जो हमारा दोस्त फ्रेंचिंग है, इसमें दोस्त क्या हो जाती है, ये हमारी जो देख रहे हो ना आगे वाली, ये ये खराब हो गई, यानी कि प्लांट ऊपर ज्यादा जा नहीं पाएगा, यानी चौड़ाई ज्यादा बढ़ाता है, फिंचिंग एंड टुंग हो जाता है इसमें, ठीक है ना, एमएन की डिफिशियंसी के कारण देखा जाता है। ये क्या है दोस्त, ये आपके लिए थोड़ी सी जानकारी है। अब जो है पढ़ाई तो हो गई है, जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं पेड बैच में आने के लिए उनके लिए थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, आप एक मिनट में सुन लीजिएगा, ठीक है। क्या है इंफॉर्मेशन, मान लो कोई बच्चा चाहता है ibps afo की तैयारी, देखो ये तो मेरी एक प्रैक्टिस है, अपन थ्योरी पढ़ते हैं बहुत अच्छी, ठीक है। अच्छा इसमें क्या करते हैं, इसमें मान लो तुम्हें थ्योरी में कोई सब्जेक्ट में दिक्कत आती है, मतलब नॉर्मल यही सब्जेक्ट है, ठीक है। हाँ अगर तुम हमसे एड होना चाहते हो, जुड़ना चाहते हो, बातें करना चाहते हो, तो पहले तुम्हें यह बता दें कैसे तुम हमसे बात कर सकते हो। कोई भी तुम्हें समस्या लगती कभी भी कैसे बात करोगे। ये दोस्त हमारा मंथन जो हमारा क्लास चल रहा है, क्लास के नीचे यहाँ मोर लिखा है, या फिर आप कमेंट बॉक्स में जाओगे वहां पर भी आपको लिंक, कोई भी आपके दिमाग में कभी कोई दिमाग में सवाल आता है, हम हर बच्चे का रिप्लाई करते हैं। कभी किसी बच्चे की पर्सनल समस्या भी होती है ना कि यार सर एमएससी कर रहे हैं, बीएससी कर रहे हैं, बीएड करना चाहिए, एमबीए करना चाहिए, तो कभी भी आपको लगे तो आप हमसे बात कर सकते हो, ठीक है ना। कोई ऐसी समस्या या फिर आपके कोई क्वेश्चन है तो भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, पोस्ट कर सकते हो। मोर पे जाना, मोर पे जाने के बाद में यहाँ पे एक लिंक लगी है, डाउनलोड कर लेना। कर लिया, करने के बाद ऐसे आ जाएगा, यहाँ से जैसे इंस्टॉल करोगे अंदर आ जाओगे, अंदर यहाँ पर आप गवर्नमेंट एग्जाम को सिलेक्ट करना और agriculture को सिलेक्ट कर लेना। कर लिया, कम्युनिटी का ऑप्शन नीचे दिख रहा है, बस इसमें यहाँ बैठे हैं दोस्त, इसका कोई चार्ज नहीं है, यहाँ सिर्फ और सिर्फ आपसे बात कर सकते हैं और कोई भी बात कर सकता है, ठीक है। यहां पर आना कम्युनिटी में और यहां पर एक्सप्लोर ग्रुप पे क्लिक करना, क्लिक करोगे, बैठे हम थे, देखो यहां पे आपको पीडीएफ मिल जाती है। अभी हमने एक मैराथन ली थी, कौन सी थी, एमपीआरयू की। यहां पर मैराथन की दोस्त पीडीएफ क्या है, पड़ गई है, अगर आपको जाना है जाइए ले लीजिए, ठीक है ना। हाँ अपलोडेड जो है दोस्त अभी क्या है उसमें कुछ प्रोसेसिंग हो रही थी, लेकिन हाँ अभी देख लेंगे, हो गई होगी। और क्या करना है, आराम से आप उसमें आ जाइए। हाँ अगर कोई बच्चा चाहता है कि पेड बैच का हम हिस्सा बने, आपसे हम बहुत सारी चीजें पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल पढ़ सकते हो। जैसे आप क्या करना है, जैसे ऐप को आप क्या करोगे दोस्त, ऐप को जैसे ही आप डाउनलोड करोगे कुछ ऐसा प्रोफेस खुल के आता है, ठीक है। यहां पर जाओ ऑल कोर्सेस में, लेकिन आपको तो गवर्नमेंट एग्जाम में agriculture सेलेक्ट करना है, कर लिया। देखो यहां पर ibps afo का ये बैच, ये बैच दिखा, ये मेंस का बैच है, ये प्री मेंस दोनों का है। हम रिकमेंड कर रहे हैं आपको क्या, सिर्फ मेंस का बैच। अगर रिकमेंडेड में आप जाओगे, यहाँ बाय now पे जाओगे और यहाँ एक कूपन कोड है जो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट दिला सकता है। कौन सा है, Y seven eight three A लगाओगे दोस्त, ये आपको टू सिक्स फोर फोर का दिख रहा होगा, इनरोल कर लो। क्या सर अगर हम ना करें तो? हाँ दोस्त अभी एक, एक आपके लिए आज भर के लिए एक छोटी सी आपके लिए बढ़िया चीज चल रही है, वो है क्रांति। सर ये क्या है, कल हमने एक सेशन लिया था चक्रव्यूह, अगर आप लोग पता है तो बहुत अच्छी बात है। क्रांति जो है, ये क्रांति कोड जो है दोस्त, ये आज ही वैलिड है, जो भी थोड़ी देर के लिए और वैलिड रह गया है। अगर आज ही ले रहे हो तो क्रांति लगा देना दोस्त, इसमें आपको 4480 में दो साल के लिए और सारे कोर्स मिल जाएंगे। सारे का मतलब सारे कोर्स, सारी पीडीएफ, सारे टेस्ट सीरीज, सारा agriculture का आपका दो साल के लिए रहेगा। सर देख लेना दोस्त, इसमें अगर है, अगर वैलिड है अभी तो एक बार चेक कर लेना, मुझे पता नहीं है, मैं एक बार खुद ही चेक कर लूं तब आपको बता दूं, ठीक है ना। हो सकता हट गया हो, आज, आज ही तक ही रहना था।
इसमें जाना है आपको, यहां लिखना क्रांति, और क्रांति लिखते ही दोस्त क्या है, क्रांति महापैक पे है दोस्त, क्रांति महापैक पे है। महापैक पे जाना है आपको, महापैक पे यहां पर जाना और ये महापैक आपको दिख रहा है, ये आपको दिला देगा क्रांति पे, ठीक है ना। यहां लिखना है आपको क्रांति, लिख दी दोस्त। ये आपको कुछ हुआ क्या इसमें, नहीं हो रहा है अभी, क्रांति लिख गया, अच्छा हाँ, ये आपको 4799 यानी कि 80% ऑफ पे दिख जाएगा। इसमें भी कॉइन्स भी मिलेंगे, आप कॉइन्स भी लगाओगे जब इसमें तो आपको बहुत कम का पड़ेगा, लेकिन इसकी वैलिडिटी अब 12 मंथ है। आज जो है इसकी वैलिडिटी 12 मंथ रह गई है। कल इसकी वैलिडिटी थी तो वो दोस्त कल तक तो इसकी 24 महीने थी, अब इसकी वैलिडिटी 12 महीने की है। और इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा, जो भी चीजें हैं महापैक है, सब कुछ मिलेगा, चाहे एफसीआई का बैच हो, एफएसओ का बैच हो, नाबार्ड का बैच हो, सब बैच में आप एनरोल रहोगे। बस इसमें कोड लगाना, अंदर चले आना, ठीक है। हाँ, अदरवाइज अगर आप ibps afo को लेके थोड़ा भी सीरियस हैं तो Y seven eight three A code लगाना और आप इसे परचेस कर लेना। अगर इसके अलावा आप upsssc agta की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक बैच है जो upsssc agta का है। प्योर दोस्त क्या हिंदी इंग्लिश में रहने वाला है, इंग्लिश में बैच रहने वाला है, वहां इंग्लिश नहीं रहेगी। ये प्योर, ये बच्चों को अगर कंफ्यूजन है तो पहले जान लो, ऐसा कुछ भी नहीं रहेगा, ठीक है। इसमें भी बाय नाउ पे जाना और यहां पर जाने के बाद में Y seven eight three A इस कोड को लगा देना, मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। कॉइन्स को यूज कर लेना, 1100 का एक कोर्स पड़ेगा, ठीक। जो बच्चे चाहते हैं एनरोल होना कर लेना, ठीक है। चलो अच्छा सुनो मेरी बात, सेशन कैसा लगा है, सेशन को जैसे भी हम क्लास खत्म करते हैं तो सेशन के क्वेश्चंस कैसे लगते हैं आपको, मेरा पढ़ाने का तरीका कैसा लगता है, जो हम बातें करते हैं आपसे कैसी लगती हैं, इसकी थोड़ी सी क्या झलक आप हमें दिखा दीजिए, यानी कमेंट बॉक्स में थोड़ी सी तारीफ, ठीक है। Radhe Radhe, thank you to all, love you to all, अपना ख्याल रखना, फिर मिलते हैं कल 4 बजे, ठीक है। चलिए।